Hello guys, my name is Nitish and you're welcome to my YouTube channel. So we are continuing with our deep learning course. Uh, last video में हमने सीखा कि परसेप्ट्रॉन के साथ प्रॉब्लम क्या है और हमने पाया कि perceptrons non linear decision boundaries create नहीं कर सकता बिकॉज वो एक लीनियर मॉडल है, लाइन ड्रॉ करके अपना काम करता है। तो फिर सोल्यूशन क्या है? सोल्यूशन है Multi-Layer Perceptron. मतलब आप मल्टीपल परसेप्ट्रॉन्स को जोड़ करके एक बड़ा सा NeuralNetwork बना सकते हो और वो NeuralNetwork एक यूनिवर्सल फंक्शन अप्रॉक्सीमेटर की तरह काम करके किसी भी तरीके का non linear decision boundary create कर पाएगा। ठीक है, तो आज का वीडियो, अ, ट्रूएस्ट सेंस में इस, अ, सीरीज़ का फर्स्ट वीडियो है एक्चुअली, जहाँ पे आप पहली बार NeuralNetwork से मिलोगे और आप ये सीखोगे कि वो नॉन लीनियर डिसीजन बाउंड्रीज क्यों क्रिएट कर पाता है। ठीक है, तो मैं आपको आज की वीडियो में एक Intuition दूंगा कि Multi-Layer Perceptron कैसे काम करता है। ठीक है, और एकदम फर्स्ट प्रिंसिपल से आपको मैं Intuition दूंगा, मतलब एकदम स्क्रैच से हम लॉजिक क्रिएट करेंगे और मैंने बहुत सारे डायग्राम्स बनाए हैं, उन डायग्राम्स के हेल्प से आई विल ट्राई कि आपको पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट बहुत ईजिली समझ में आ जाए। ठीक है, ऑल्सो लास्ट में मैं आपको एक बहुत बढ़िया डेमो दिखाऊंगा Tensorflow Playground पे, जहाँ पे आपको वो डेमो देख करके और ज़्यादा मज़ा आएगा। ठीक है, तो that's it, let's start the video.
So guys, एक बार हम लोग वापस जाते हैं हमारे प्रॉब्लम के ऊपर। हमारी प्रॉब्लम ये है कि हमारे पास परसेप्ट्रॉन एज एन एल्गोरिदम है और वो काम भी करता है, बट उसकी एक ही परेशानी है कि वो नॉन लीनियरिटी अगर आपके डेटा में है तो वो उसको कैप्चर नहीं कर पाता। जैसे कि आपके स्क्रीन पर ये एक एग्जाम्पल है, यहाँ पर एक ऐसा डेटा सेट है जहाँ पे दो क्लासेस हैं, ग्रीन और red, but you can see कि इन दोनों क्लासेस को सेपरेट करने के लिए आपको कुछ इस तरह का डिसीजन बाउंड्री चाहिए होगा जो एक्चुअली एक लाइन नहीं है जो परसेप्ट्रॉन ड्रॉ करता है। In fact this is a curve. So हमारी प्रॉब्लम ये है कि हमें किसी तरीके से एक ऐसा एल्गोरिदम बनाना है जो किसी भी तरीके का नॉन लीनियरिटी कैप्चर कर पाए जो हमारा परसेप्ट्रॉन नहीं कर सकता। और सबसे चैलेंजिंग बात यह है कि हमें परसेप्ट्रॉन्स को ही यूज़ करके वो एल्गोरिदम बनाना है। तो हम मल्टीपल परसेप्ट्रॉन्स को यूज़ करके एक ऐसा एल्गोरिदम बनाने का ट्राई करेंगे जो किसी भी तरीके का नॉन लीनियरिटी कैप्चर कर पाए। अब Multi-Layer Perceptron की तरफ बढ़ने के पहले मैं एक चीज़ यहाँ पे क्लियर करूँगा कि इस पूरे वीडियो में मैं जो परसेप्ट्रॉन लेके आपको समझाऊंगा उस परसेप्ट्रॉन में जो activation function है वो स्टेप फंक्शन नहीं है, वो सिग्मॉइड है।
और जो लॉस फंक्शन है वो हिंज लॉस ना हो करके लॉग लॉस है। बेसिकली मैं लॉजिस्टिक रिग्रेशन की तरह यूज़ कर रहा हूँ मेरे परसेप्ट्रॉन को, ठीक है। ये क्लैरिटी बहुत इंपॉर्टेंट होना है। सो, अब एक बार देखते हैं कि सिग्मॉइड के साथ किस तरीके से काम करता है परसेप्ट्रॉन। देखो फंडा बहुत सिंपल है, हम फिर से सेम एग्जांपल लेते हैं। सी जी पी ए और आई क्यू मेरे पास है, मुझे प्रिडिक्ट करना है कि Placement होगा या नहीं होगा। अब सिग्मॉइड के तहत, अ, काम कैसे होता है कि आपका जो आउटपुट होगा वो ज़ीरो और वन नहीं होगा, या फिर माइनस वन या वन नहीं होगा। आपको ज़ीरो से लेके वन के बीच में एक प्रोबेबिलिटी मिलेगी, ठीक है, जो ये बताएगी कि उस बच्चे का Placement होगा या नहीं होगा। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। मान लो आपने जब इस मॉडल को ट्रेन किया तो आपको डब्लू वन मिला फाइव, डब्लू टू मिला टेन और बायस मिला थ्री, एक एग्जाम्पल है, ठीक है। तो अब हमारे पास ये एक लाइन आ गई जिसका इक्वेशन है five x plus ten y plus three equal to zero. ये इस लाइन का इक्वेशन है, ठीक है। अब आप जैसे ही एक नए बच्चे का, अ, सी जी पी ए दोगे, मान लो सी जी पी ए है एट पॉइंट सेवन और आई क्यू दोगे मान लो एट, एटी सेवन, तो क्या होगा कि सबसे पहले आप z कैलकुलेट करोगे। Z कैसे कैलकुलेट होगा? Z कैलकुलेट होगा इस फॉर्मूले से, W one multiplied by C G P A, W two multiplied by I Q और आपका बायस, ठीक है। डब्लू वन है आपका फाइव, सी जी पी ए है एट पॉइंट सेवन, डब्लू टू है टेन, आई क्यू है एटी सेवन प्लस थ्री, ठीक है। ये आपका z आ गया। अब आप क्या करोगे, z को इस सिग्मॉइड फंक्शन में भेजोगे। सिग्मॉइड फंक्शन का फॉर्मूला होता है ये, ठीक है। तो ये हमेशा आपको ज़ीरो से लेके वन के बीच में एक प्रोबेबिलिटी देगा और ये जो प्रोबेबिलिटी होगा ये Placement होने का प्रोबेबिलिटी है, ठीक है। तो मान लो ये प्रोबेबिलिटी आया पॉइंट एट, ठीक है। तो हम बोल देंगे कि इस स्टूडेंट का प्लेस होने का प्रोबेबिलिटी इज पॉइंट एट। तो ऑटोमेटिकली सिंस दो ही चीज़ें पॉसिबल हैं, सेकंड पॉसिबिलिटी ये हो गया कि उसका Placement नहीं होने का प्रोबेबिलिटी इज पॉइंट टू। तो आपको बस ये समझना है कि for every student we will get two probabilities. पहला प्रोबेबिलिटी बताएगा प्रोबेबिलिटी ऑफ येस और दूसरा बताएगा प्रोबेबिलिटी ऑफ नो, ठीक है। अब एक चीज़ और जो समझने की है वो ये है कि यहाँ पे हर पॉइंट एक स्टूडेंट है। तो ये जो लाइन है ये क्या करता है, ये इस रीजन, इस पूरे के पूरे, अ, अ, स्पेस को दो रीजन्स में डिवाइड करता है, एक ये है और एक ये है। अब इस लाइन के ऊपर प्रोबेबिलिटी ऑफ वाई पॉइंट फाइव होता है, मतलब इस लाइन के ऊपर अगर कोई स्टूडेंट है तो उसका Placement होने का और Placement नहीं होने का दोनों का ही प्रोबेबिलिटी पॉइंट फाइव है। बट जैसे जैसे आप इस लाइन से दूर जाते हो ग्रीन रीजन में, तो आपका Placement होने का प्रोबेबिलिटी Placement नहीं होने की प्रोबेबिलिटी से ज़्यादा होता है। जैसे कि अगर आप इस स्टूडेंट का बात करो तो इसका Placement होने का प्रोबेबिलिटी हो सकता है पॉइंट नाइन हो, तो ऑटोमेटिकली उसका Placement नहीं होने का प्रोबेबिलिटी पॉइंट वन हो जाएगा। लेकिन अगर आप इस स्टूडेंट का बात करो, सिंस ये लाइन के पास है तो इसके Placement होने का प्रोबेबिलिटी होगा पॉइंट सिक्स और Placement नहीं होने का प्रोबेबिलिटी होगा पॉइंट फोर, ठीक है। सिमिलरली अगर आप इस स्टूडेंट का बात करो तो सिंस ये लाइन से बहुत दूर है इस डायरेक्शन में, तो इसके Placement होने का प्रोबेबिलिटी बहुत कम होगा और Placement नहीं होने का प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होगा। अगर आप इसका बात करो तो इसका Placement होने का प्रोबेबिलिटी पॉइंट फोर होगा, प्रोबेबिलिटी Placement नहीं होने का पॉइंट सिक्स होगा, ठीक है। तो ये एक ग्रेडियंट सॉर्ट ऑफ बन जाता है कि जितना आप लाइन से दूर जाते जाओगे उतना आपका प्रोबेबिलिटी बढ़ता है। जैसे कि ये सारी लाइंस में अगर आप देखो तो इसमें प्रोबेबिलिटी ऑफ येस होगा शायद पॉइंट सिक्स, क्योंकि इसमें पॉइंट फाइव है, इसमें होगा पॉइंट सेवन, इसमें होगा पॉइंट एट, इसमें होगा पॉइंट नाइन। सिमिलरली अगर आप यहाँ पे लाइंस ड्रॉ करो पैरेलली तो यहाँ पे होगा पॉइंट फोर, अगर आप ये लाइन ड्रॉ करो तो यहाँ पे होगा पॉइंट फाइव, अगर आप ये लाइन ड्रॉ करो तो यहाँ पे होगा पॉइंट थ्री, यहाँ पे पॉइंट टू और यहाँ पे पॉइंट वन, इस तरीके से, ठीक है। तो that is how perceptron works. तो सिंपल फंडा बस आपको ये समझना है कि for every student you will get two probabilities. जो पहला प्रोबेबिलिटी है वो आपका प्रोबेबिलिटी ऑफ येस है और इससे आप वन माइनस करके प्रोबेबिलिटी ऑफ नो निकाल सकते हो, ठीक है। ये आपको समझाना था मुझे, आई होप आपको ये समझ में आ गया। सो गाइस, परसेप्ट्रॉन सिग्मॉइड के साथ कैसे काम करेगा ये तो हमने समझ लिया। अब हम लोग क्या करते हैं, <clears throat> हम Multi-Layer Perceptron का एक आइडिया फॉर्म करने का ट्राई करते हैं, ठीक है। सो मान लो मेरे पास यही डेटा है जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले दिखाया, और मान लो मैंने इस डेटा के ऊपर दो अलग परसेप्ट्रॉन्स ट्रेन किए। ये है मेरा पहला परसेप्ट्रॉन, ये है मेरा दूसरा परसेप्ट्रॉन। मान लो थोड़ी देर के लिए कि यहाँ पर डब्ल्यू वन आया टू, डब्ल्यू टू आया थ्री और बायस आया सिक्स इस मॉडल में, और इस मॉडल में डब्ल्यू वन आया लेट्स से फाइव, डब्ल्यू टू आया लेट्स से फाइव या फिर फोर ले लेते हैं, और बी आया थ्री। तो इस परसेप्ट्रॉन का लाइन कुछ ऐसा दिखाई दे रहा है, this is the decision boundary of this perceptron. तो इस लाइन का इक्वेशन हो जाएगा two x plus three y plus six. Similarly ये दूसरे परसेप्ट्रॉन का डिसीजन बाउंड्री है, ये लाइन मुझे मिला, तो इसका इक्वेशन हम लिख सकते हैं five x plus four y plus three equal to zero.
ठीक है, अब मैं क्या बोल रहा हूँ कि व्हाट इफ हम इन दोनों परसेप्ट्रॉन्स का जो आउटपुट है, जो डिसीजन बाउंड्री है, उसको किसी तरीके से जोड़ दें और जोड़ने से कुछ ऐसा हो जाए। ठीक है, मैंने, आप इसको देखो, आपको देख के समझ में आएगा। मैंने ऐसा किया है कि ऐसे सोचो कि मैंने इस नीचे वाले इमेज को उठा करके इसके ऊपर सुपर इम्पोज कर दिया, रख दिया है। ठीक है, और मुझे ये काइंड ऑफ नई डिसीजन बाउंड्री मिल रही है। अब मैं क्या करूँगा, मैं इसमें एक स्मूथनिंग करूँगा। अब स्मूथनिंग क्या होता है आपको थोड़ा आगे समझ में आ जाएगा। और जैसी मैं स्मूथनिंग करूँगा मुझे ये आउटपुट दिखाई देगा, this one. And guess what, यही डिसीजन बाउंड्री मुझे चाहिए था। तो ये जो अभी मैंने डिस्कस किया आपके साथ, ये Multi-Layer Perceptrons का अब्स्ट्रैक्ट आइडिया है। ठीक है, अभी ये जो भी हमने डिस्कस किया इसके पीछे कोई मैथमेटिकल लॉजिक नहीं है। मतलब मैंने आपको नहीं समझाया कि ये सुपर इम्पोजिशन कैसे हो रहा है या फिर ये स्मूथनिंग कैसे हो रहा है, ये सब मैंने आपको नहीं बताया, इसके टेक्निकल डिटेल्स, मैथमेटिकल डिटेल्स मैंने आपको नहीं दिए। बट मैं बस आपको एक आइडिया देना चाहता हूँ, एक इंट्यूशन देना चाहता हूँ कि हो क्या रहा है। सो हम क्या कर रहे हैं, हम सेम प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए एक से ज़्यादा परसेप्ट्रॉन ले रहे हैं। हमारे केस में दो परसेप्ट्रॉन्स ले रहे हैं, दोनों का डिसीजन बाउंड्री अलग-अलग है जैसा आपको दिखाई दे रहा है। और अब हम क्या कर रहे हैं, उन दोनों को first of all super impose कर रहे हैं, एक दूसरे के ऊपर बिठा दे रहे हैं, और फिर हम क्या कर रहे हैं, स्मूथनिंग कर रहे हैं, जिसकी वजह से मुझे मेरा डिजायर्ड आउटपुट मिल रहा है। बट ये जो भी हमने बातें की ये हवा में की, इसके पीछे कोई मैथमेटिकल मैंने अभी लॉजिक नहीं जस्टिफाई किया है। तो अब मैं आपको दिखाता हूं कि मैथमेटिकली इस चीज़ को कैसे अचीव किया जा सकता है। सो, इसके पीछे का मैथमेटिक्स प्रूव करने के लिए मैंने इन दोनों परसेप्ट्रॉन्स को यहाँ पे रखा है आपके सामने। अब हम एक काम करते हैं, यहाँ पे जितने भी पॉइंट्स हैं ये सारे बेसिकली हमारे स्टूडेंट्स हैं। तो लेट्स से हमने इस स्टूडेंट को पकड़ा। अब इस पर्टिकुलर परसेप्ट्रॉन के हिसाब से इस स्टूडेंट के Placement होने का प्रोबेबिलिटी लेट्स से मान लेते हैं कि पॉइंट, अ, सेवन है। ठीक है, सिमिलरली इसी स्टूडेंट के इस परसेप्ट्रॉन के हिसाब से Placement होने का प्रोबेबिलिटी पॉइंट एट है, मान लेते हैं। ठीक है, इसी तरीके से हर स्टूडेंट के लिए Placement होने का प्रोबेबिलिटी होगा। ठीक है, अब मैंने क्या किया, मैंने इसी स्टूडेंट को पकड़ा फिर से और इन दोनों का जो आउटपुट था उनको जोड़ दिया। सो मैंने क्या किया, अगर मुझे अपने नए मॉडल में इसी स्टूडेंट का पता करना है कि उसका प्रोबेबिलिटी क्या है Placement होने का, तो मैं बोल रहा हूँ कि मैं इस परसेप्ट्रॉन का जो आउटपुट है उसमें इस परसेप्ट्रॉन का जो आउटपुट है वो जोड़ दूंगा और यही मेरा प्रोबेबिलिटी होगा। There is only one problem कि यहाँ पे ये 1.5 हो गया और आपको पता है कि जो प्रोबेबिलिटी होती है वो हमेशा 0 से 1 के बीच में होती है, तो ये एक लफड़ा हो गया। बट इसका भी हमारे पास एक सोल्यूशन है। व्हाट इफ मैं ये करूं कि ये जो प्रोबेबिलिटी आई है इसको मैं उठा करके सिग्मॉइड फंक्शन में डाल दूं। सिग्मॉइड फंक्शन का फॉर्मूला होता है 1 plus 1 divided by 1 plus e to the power minus z. So इस केस में अगर आप निकालना चाहो, ये सिंस मैंने कैलकुलेट करके रखा है, it would come out to be 0.82। तो अब ये जो कंबाइंड मॉडल हमने बनाया, जहाँ पे मैंने पहले ये दोनों प्रोबेबिलिटीज़ को ऐड किया और फिर उसको सिग्मॉइड में डाला, तो उस नए मॉडल के हिसाब से ये जो बच्चा है, ये जो स्टूडेंट है, इसका Placement होने का probability is coming out to be 0.82। और यही मैं हर स्टूडेंट के साथ करूंगा, ठीक है। अब मैं इस स्टूडेंट को पकड़ूंगा, इसका प्रोबेबिलिटी ऑफ येस निकालूंगा गिवन बाय परसेप्ट्रॉन 1, फिर मैं इसी का, अ, प्रोबेबिलिटी निकालूंगा विथ परसेप्ट्रॉन 2, दोनों को जोड़ दूंगा, सिग्मोइड में डाल दूंगा और मुझे उसका प्रोबेबिलिटी मिल जाएगा Placement होने का, ठीक है। तो that is how you achieve this model. So यहाँ पर दो चीज़ें की आपने, पहले एडिशन किया और फिर वापस सिग्मोइड में डाला, जिसकी वजह से वो पीछे वाली दो चीज़ें हो रही हैं, सुपर इम्पोजिशन और स्मूथनिंग, ठीक है। तो आई होप आपको थोड़ा सा यहाँ पे क्लियर हो रहा है कि मैथमेटिकली ये पूरी चीज़ कैसे काम कर रही है। You are basically finding out the linear combination. आप दो परसेप्ट्रॉन्स का लीनियर कॉम्बिनेशन यूज कर रहे हो to find out new probability, और ये रहा उसका रिजल्टेंट। सो गाइज, अब ये जो कॉन्सेप्ट हमने डिस्कस किया linear combination of two perceptron का, उसको थोड़ा सा और एक्सटेंड करते हैं, ठीक है। मतलब मैं उसमें थोड़ी फ्लेक्सिबिलिटी ऐड करना चाहता हूँ। लेट्स से मैं ये जो मेरा डिसीजन बाउंड्री था उसके बदले मैं ये डिसीजन बाउंड्री चाहता हूँ, ठीक है। तो अगर आप ध्यान से देखो तो ये डिसीजन बाउंड्री कुछ ऐसा है कि इसके ऊपर परसेप्ट्रॉन 1 का इम्पैक्ट ज़्यादा है और परसेप्ट्रॉन 2 का इम्पैक्ट कम है। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि क्या मैं इस मॉडल में कुछ ऐसा चेंज कर सकता हूँ जिससे परसेप्ट्रॉन 1 जो है उसका आउटपुट ज़्यादा डोमिनेट करे परसेप्ट्रॉन 2 के आउटपुट से। द आंसर इज आप बिल्कुल कर सकते हो। आप क्या कर सकते हो, अभी तक हम क्या कर रहे थे, हम कोई भी स्टूडेंट को उठा रहे थे, उसका येस का प्रोबेबिलिटी ले रहे थे दोनों जगहों से, उसको ऐड कर रहे थे और फिर उसको सिग्मॉइड में भेज रहे थे और वही हमारी प्रोबेबिलिटी हो रही थी। व्हाट इफ ये जो एडिशन हो रहा है इसको हम लोग वेटेड एडिशन बना दें, मतलब हम डायरेक्टली ये प्रोबेबिलिटी यहाँ पे ना भेजें, हम एक वेट के थ्रू भेजें। लेट्स से मैंने यहाँ पे ये वेट दे दिया टेन का और इसको वेट दे दिया फाइव का। सो अब मैं क्या बोल रहा हूँ कि मेरा जो नया परसेप्ट्रॉन, नया जो मॉडल है, Multi-Layer Perceptron जो मॉडल बन रहा है, उसमें परसेप्ट्रॉन वन का जो वेटेज है वो दुगना है परसेप्ट्रॉन टू के वेटेज से। तो अब यहाँ पे जो नया कॉम्बिनेशन बनेगा वो ऐसा दिखाई देगा। हम परसेप्ट्रॉन वन का आउटपुट लेंगे, उसमें टेन से मल्टीप्लाई करेंगे क्योंकि ये उसका वेट है, प्लस हम परसेप्ट्रॉन टू का आउटपुट लेंगे और उसमें फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। और ये जो नंबर आएगा, ये जो नंबर आएगा इसको हम z बोल रहे हैं। अब हम इसको सिग्मॉइड में भेजेंगे, ठीक है, और फिर जो प्रोबेबिलिटी आएगी वो मेरी येस की प्रोबेबिलिटी होगी, और ऐसा मैं हर, अ, आपके पॉइंट के साथ करूँगा, ठीक है। इनफैक्ट आप क्या कर सकते हो, आप इसमें बायस भी ऐड कर सकते हो। मतलब आप ये बोल सकते हो कि यहाँ से जब आउटपुट आएगा तो वेट टेन होगा, यहाँ से जब आउटपुट आएगा तो फाइव होगा, और इस सिस्टम में एक बायस है जिसका वैल्यू है लेट्स से थ्री। तो अब क्या होगा, इसका वैल्यू है पॉइंट सेवन, इसका वैल्यू है पॉइंट एट, तो अब ये पूरा एक्सप्रेशन यहाँ पे z बन जाएगा point seven times ten plus point eight times five plus this bias, और ये बायस यहाँ पे आ गया। ये मेरा z है, इसको मैंने भेजा सिग्मॉइड में, और ये मुझे फिर जीरो से लेके वन के बीच में एक प्रोबेबिलिटी देगा for this student. So for every student here I will repeat the same thing. अब अगर आप ध्यान से देखो, सो हो क्या रहा है कि ये जो पूरी चीज़ है, ये जो पूरी चीज़ है, ये खुद एक परसेप्ट्रॉन का ही तो काम कर रही है। अगर आप सोच के देखो, ये पूरी चीज़, यहाँ पर आपको पहला इनपुट मिल रहा है, यहाँ पे आपको दूसरा इनपुट मिल रहा है, ये आपका डब्ल्यू वन है, ये आपका डब्ल्यू टू है, और यहाँ पे एक बी है, और इसके आगे एक सिग्मॉइड है, और फिर आप आउटपुट निकाल रहे हो। तो इन अ वे आप क्या कर रहे हो, इन दोनों परसेप्ट्रॉन से, इस परसेप्ट्रॉन से और इस परसेप्ट्रॉन से जो आउटपुट आ रहा है उसको आप इस नए परसेप्ट्रॉन में एज इनपुट प्रोवाइड कर रहे हो। तो इन अ वे क्या हो रहा है कि आप तीन परसेप्ट्रॉन्स का एक कॉम्बिनेशन बना रहे हो, जिसको हम क्या बोल सकते हैं, Multi-Layer Perceptron.
इनफैक्ट मैं एक काम करता हूँ, इस पूरी चीज़ को ड्रॉ करके बनाता हूँ। सो यहाँ से मुझे एक्स वन मिल रहा है, यहाँ से मुझे एक्स टू मिल रहा है, यहाँ पे मेरा डब्लू वन है, सॉरी ये मेरा डब्लू वन है, ये मेरा डब्लू टू है, इसका वैल्यू फाइव है, इसका वैल्यू टेन है। ये मेरा यहाँ पे समेशन हो रहा है जहाँ पे बायस का वैल्यू थ्री है और यहाँ से हम सिग्मॉइड निकाल रहे हैं, आ, ये मेरा जेड जा रहा है और ये मेरा वाई हैट है, ये मेरा आउटपुट है। अब बस एक चीज़ यहाँ पर है कि ये जो इनपुट है ये मुझे डेटा से ना मिलके ये परसेप्ट्रॉन वन से मिल रहा है और ये परसेप्ट्रॉन टू से मिल रहा है। तो इन अ वे आप कुछ इस तरीके का एक मेंटल पिक्चर बना सकते हो कि perceptron one, perceptron two is connected to perceptron three and over here you are getting your output. तो now this is actually a multi layer perceptron. अब देखो गाइस, मैं आपके सामने बिल्कुल क्लियरली पूरा पिक्चर ड्रॉ करके दिखाता हूँ, ठीक है। तो ये मेरा परसेप्ट्रॉन वन है, ये मेरा परसेप्ट्रॉन टू है और इन दोनों के लीनियर कॉम्बिनेशन से ये मेरा नया रिजल्ट आ रहा है, ठीक है। तो अगर आप इसको ड्रॉ करना चाहो नोड्स और वेट्स और बायसेस के थ्रू तो कैसा दिखाई देगा। सबसे पहले मैं आपको ये वाला परसेप्ट्रॉन दिखाता हूँ, ठीक है। तो हमारे पास डेटा तो वही है, सी जी पी ए है, आई क्यू है और आउटपुट में हमारा Placement होगा या नहीं, ये डेटा है, ठीक है। तो ये जो परसेप्ट्रॉन है ये कुछ ऐसा दिखाई देगा, ठीक है। यहाँ पे एक इनपुट आएगा सी जी पी ए का और दूसरा इनपुट आएगा आई क्यू का। आ, मैं बायस को यहाँ से रादर देन वन दे करके what I will do is कि मैं बायस को अंदर ही लिख दे रहा हूँ। बायस बाय द वे इस केस में सिक्स होगा, ये जो वेट है ये टू होगा और ये जो वेट है थ्री होगा, ठीक है। और यहाँ से मुझे आउटपुट मिल रहा है इस परसेप्ट्रॉन का, इस वाले परसेप्ट्रॉन का, ठीक है। बेसिकली एक प्रोबेबिलिटी क्योंकि सिग्मॉइड लगा हुआ है। सिमिलरली अगर आप इस परसेप्ट्रॉन का बात करो तो ये ऐसा दिखाई देगा, आ, इसका बायस थ्री है, इसको भी सी जी पी ए का इनपुट मिलेगा और इसको भी आई क्यू का इनपुट मिलेगा और ये भी मुझे आउटपुट देगा, ठीक है। अब अगर आप इसकी बात करो तो ये भी एक परसेप्ट्रॉन है, इस परसेप्ट्रॉन का बायस है थ्री और इसको दो जगह से इनपुट मिलेगा, एक बेसिकली इस परसेप्ट्रॉन के आउटपुट से, एक इसके आउटपुट से, ठीक है। और ये भी मुझे यहाँ पे आउटपुट देगा, ठीक है। ऑल्सो ये वाला जो वेट है ये टेन है और ये वाला जो वेट है ये फाइव है। अब बस हम क्या कर सकते हैं, इस पूरी चीज़ को रीड्रॉ करके ऐसे लिख सकते हैं। So it would be six three, ये दोनों कनेक्शंस हमने ड्रॉ कर दिए, three output C G P A I Q C G P A I Q, ठीक है। इनफैक्ट हम इसको और अच्छे से यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं।
बायस है सिक्स, बायस है थ्री, बायस है थ्री, ये कनेक्शन है। यहाँ पे वेट टेन है, यहाँ पे वेट फाइव है, यहाँ पे आपको आउटपुट मिलेगा। अब सी जी पी ए इसको भी मिल रहा है, सी जी पी ए इसको भी मिल रहा है, तो हम क्या करेंगे, हम इसको बना देंगे सी जी पी ए और हम इसको बना देंगे आई क्यू, और ये सी जी पी ए का इनपुट दोनों जगह जा रहा है, सिमिलरली आउटपुट का भी दोनों जगह जा रहा है। ऑल्सो, अ, हमारे यहाँ पे भी वेट्स डिफाइंड है, अ, C G P A to first is two और I Q to first is three, C G P A to second is, uh, five, तो this one will be five and this one will be four, ठीक है। And guys you can see, इसी को हम बोलते हैं Multi-Layer Perceptron, क्योंकि यहाँ पे देखो मल्टीपल layers हैं। इसको हम बोलते हैं input layer, this is the input layer, इसको हम बोलते हैं output layer, और ये जो है ये है हमारा hidden layer, ठीक है। एंड दैट्स इट। यही आपको समझना था कि कैसे आप एक से ज़्यादा परसेप्ट्रॉन्स को इस तरीके से ऑर्गेनाइज करके नॉन लीनियरिटी कैप्चर कर सकते हो, ठीक है। सो मैंने एकदम आपको kind of first principle approach से एक इंट्यूशन देने का ट्राई किया कि कैसे एक Multi-Layer Perceptron non linearity capture कर पाता है। फंडा बहुत सिंपल है, आप लीनियर कॉम्बिनेशंस बनाते हो ऑफ मल्टीपल परसेप्ट्रॉन्स, ठीक है। आई होप आपको ये पूरा आइडिया क्लियर हो गया, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, मैं इसी स्ट्रक्चर को थोड़ा और कॉम्प्लेक्स बना के आप क्या चीज़ें अचीव कर सकते हो ये नेक्स्ट दिखाऊंगा, ठीक है, which will be very very interesting. Guys अब हम लोग पढ़ेंगे कि हम हमारे NeuralNetwork के आर्किटेक्चर में चेंजेस कैसे ला सकते हैं to have some additional flexibility. सबसे पहले तो ये आपको समझना ज़रूरी है कि NeuralNetwork का आर्किटेक्चर किसको बोला जाता है। सो आर्किटेक्चर का बेसिक मतलब है कि आपके जो नोड्स हैं, जिनको आप परसेप्ट्रॉन भी बोलते हो, वो आपस में किस तरीके से कनेक्टेड है, ठीक है। वेट्स और आपके नोड्स में किस तरीके का कनेक्शन है, इसी को बोला जाता है आर्किटेक्चर। तो आप क्या कर सकते हो, अपने आर्किटेक्चर में चेंजेस ला सकते हो बेस्ड ऑन योर रिक्वायरमेंट। तो मैं आपको चार तरीके बताता हूँ कि कैसे आप चेंजेस ला सकते हो। तो सबसे पहला तरीका तो ये है कि आपके पास जो hidden layer है, ये जो hidden layer है, आप इसमें नंबर ऑफ नोड्स बढ़ा सकते हो, ठीक है, नोड्स बढ़ाने का मतलब नंबर ऑफ परसेप्ट्रॉन्स बढ़ा सकते हो। जैसे ये एग्जांपल देखो जो आपके स्क्रीन पर है। अभी तक हमने जितने भी डिस्कशंस किए वहाँ पे हमारे hidden layer में टोटल मिला के दो परसेप्ट्रॉन्स थे, बट इस केस में you can see there are three perceptrons. बाकी सब कुछ सेम है, डेटा सेम है, बस मैंने इस बार क्या कर दिया, hidden layer में एक एक्स्ट्रा, अ, परसेप्ट्रॉन ऐड कर दिया। अब उसकी वजह से क्या हो रहा है कि अगर मेरे पास एक ऐसा डेटा है जो बहुत ज़्यादा नॉन लीनियर है तो वो जो एडिशनल नॉन लीनियरिटी है वो मैं कैप्चर कर पा रहा हूँ। सो मेरा पहला परसेप्ट्रॉन का डिसीजन बाउंड्री ये है, दूसरे का ये है और तीसरे का ये है। जब मैंने इन तीनों का लीनियर कॉम्बिनेशन क्रिएट किया तो मुझे ये आउटपुट मिला। अब ये कुछ अलग नहीं हुआ, बिल्कुल सेम चीज़ हुई। जैसे अगर आप इस पॉइंट को पकड़ो तो इस पॉइंट का, अ, ग्रीन होने का probability by this perceptron could be let's say point two, इसका रेड होने का, अ, ग्रीन होने का probability would be let's say point three, इसका कुड बी पॉइंट फोर। यहाँ पे वेट्स दिए हुए हैं लेट्स से वन टू थ्री। तो हमने फिर से क्या किया, हमने यहाँ पे जो परसेप्ट्रॉन है इसके लिए z कैलकुलेट किया, और z कैसे कैलकुलेट हुआ, point two multiplied by one, point three multiplied by two, point four multiplied by three, बस प्लस इसका खुद का भी कुछ बायस होगा, लेट्स से बायस टेन है। तो ये हमारा z कैलकुलेट हुआ। अब ये z कैलकुलेट करने में बस ये एक्स्ट्रा टर्म आया because there was an extra perceptron. अब इस z को मैंने सिग्मॉइड में भेजा और सिग्मॉइड ने मुझे, आ, इस पॉइंट के लिए ज़ीरो से लेके वन के बीच में एक प्रोबेबिलिटी दे दिया। सब कुछ बिल्कुल सेम है, बस ये एक्स्ट्रा टर्म आ गया। कल को अगर हम एक और नोड ऐड कर देंगे तो एक और टर्म हमें यहाँ पे भी ऐड करना पड़ेगा वाइल कैलकुलेटिंग z। तो समझने वाली बात यह है कि पहला आप नोड्स ऐड कर सकते हो अपने hidden layer में, जितने भी मर्जी कर सकते हो। और सेकंड समझने वाली बात यह है कि जितने आप नोड्स ऐड करते जाओगे उतना ज़्यादा आपको हेल्प मिलेगा और complex non linear decision boundaries बनाने में, जैसा इस एग्जाम्पल में मैंने आपको दिखाया है। सेकेंड तरीका है आपके न्यूरल नेटवर्क के आर्किटेक्चर को चेंज करने का कि आप अपने input layer में नंबर ऑफ नोड्स बढ़ा दो। बट ऐसा आप तभी करोगे जब आपके डेटा में इनपुट कॉलम्स बढ़ जाएं। जैसे कि अभी तक हम बात कर रहे थे कि हमारे पास सी जी पी ए है इनपुट कॉलम और आई क्यू है input column, but let's say हमारे डेटा में एक और इनपुट कॉलम होता ट्वेल्थ के मार्क्स, तो फिर अब हमारे इनपुट कॉलम में, आ, सॉरी input layer में तीन नोड्स हो जाएंगे और अब ये जो पूरा डेटा है ये थ्री डी में चला जाएगा। सो एक्स एक्सिस पे लेट्स से सी G P A, Y axis पे आई क्यू और जेड एक्सिस पे आपके ट्वेल्थ के मार्क्स।
ठीक है। और मैंने आपको बताया था कि अगर थ्री डी में है तो फिर आपका जो परसेप्ट्रॉन मॉडल होगा वो एक प्लेन होगा, और आपको दिखाई दे रहा है ये एक प्लेन है। सिमिलरली ये दूसरा परसेप्ट्रॉन मॉडल है, ये भी एक प्लेन है। अब मैं क्या करूँगा, इन दोनों प्लेन्स को लीनियर कम, लीनियरली कंबाइन करूँगा। फिर से मैं लीनियर कॉम्बिनेशन निकालूंगा। तो किसी भी एक पॉइंट को अगर आप पकड़ लो तो उस पॉइंट के ग्रीन या रेड होने की प्रोबेबिलिटी के लिए मैं सबसे पहले उसका प्रोबेबिलिटी निकालूंगा, उसको डब्ल्यू वन से मल्टीप्लाई करूँगा और फिर सेम काम मैं करूँगा, अ, डब्ल्यू टू से इसकी प्रोबेबिलिटी से, फिर से मैं जेड कैलकुलेट करूँगा, फिर से मैं सिग्मा ऑफ जेड कैलकुलेट करूँगा और मुझे उसके लिए एक ज़ीरो से वन के बीच में प्रोबेबिलिटी मिल जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे बहुत सिंपल सी बात है कि जितने आपके इनपुट में कॉलम्स होंगे उतने ज़्यादा आपके नोड्स होंगे इनपुट कॉलम, इनपुट लेयर में। ठीक है, और एक और हो जाता तो अभी फोर डी हो जाता और फिर प्लेन के बदले हाइपर प्लेन हो जाता। ठीक है, ऑब्वियसली हम उसको विजुलाइज नहीं कर सकते बट, uh, थ्री डी तक हम देख सकते हैं। ठीक है, तो ये सेकंड केस है जहाँ पर आप इनपुट लेयर में नोड्स बढ़ा रहे हो। तीसरा तरीका है न्यूरल नेटवर्क के आर्किटेक्चर को चेंज करने का कि आप अपने आउटपुट लेयर में नंबर ऑफ नोड्स बढ़ा दो। ठीक है, सो अभी तक हमने जितने भी एग्जाम्पल्स डिस्कस किए उसमें हमेशा हमने नोटिस किया कि आखिरी में जाके तो एक ही परसेप्ट्रॉन होता है, बट ज़रूरी नहीं है, आप चाहो तो एक से ज़्यादा परसेप्ट्रॉन्स रख सकते हो। जनरली आप ऐसा तब करते हो जब आप मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन कर रहे होते हो। जैसे कि एक एग्जाम्पल है कि आपको एक फ़ोटो देख के बताना है कि उस फोटो में डॉग है या कैट है या ह्यूमन है, तो आप क्या करोगे, तीनों से अटैच्ड एक एक परसेप्ट्रॉन बना दोगे, ये डॉग के लिए, ये कैट के लिए और ये ह्यूमन के लिए। एंड में इनमें से जिसका भी प्रोबेबिलिटी ज़्यादा होगा उस पर्टिकुलर फोटो के लिए आप बोलोगे कि वो डॉग है या फिर वो कैट है या फिर वो ह्यूमन है। तो सीखने वाली बात यह है कि मल्टी क्लास क्लासिफिकेशन के केस में आप, अ, मल्टीपल नोड्स रखते हो अपने आउटपुट लेयर में। ठीक है, चौथा तरीका है अपने न्यूरल नेटवर्क के आर्किटेक्चर को चेंज करने का कि आप नंबर ऑफ hidden layers बढ़ा दो। अभी तक हमने एक भी लेयर नहीं बढ़ाया था, हम लेयर के अंदर नोड्स बढ़ा रहे थे, बट अगर आप चाहो तो आप नंबर ऑफ hidden layers बढ़ा सकते हो। यहाँ पर आप देखो ये इनपुट लेयर है, ये आउटपुट लेयर है, बट यहाँ पर अब मेरे पास दो hidden layers हैं। ये देखो, ये hidden लेयर वन है और ये मेरा hidden लेयर टू है। ठीक है, क्या फ़ायदा होगा ऐसा करके? ये फ़ायदा होगा कि जब आपके पास बहुत कॉम्प्लेक्स नॉन लीनियर डेटा होगा, जो बहुत ही कॉम्प्लेक्स तरीके की डिसीजन बाउंड्री से ही आप, अ, अपना काम निकाल पाओगे, उस केस में इतनी कॉम्प्लेक्स डिसीजन बाउंड्री आप layers ऐड करके ही बना पाओगे। सो यू कैन सी आपका जो पहला लेयर है hidden लेयर, वो सिर्फ लीनियर डिसीजन बाउंड्रीज क्रिएट कर रहा है, बट जैसे जैसे आप डीप जाओगे अपने लेयर में, अपने न्यूरल नेटवर्क में, आप कॉम्प्लेक्स रिलेशनशिप्स कैप्चर कर पाओगे।
और फिर इनका लीनियर कॉम्बिनेशन होगा तो और ज़्यादा कॉम्प्लेक्स रिलेशनशिप्स कैप्चर हो पाएंगे। तो इसी रीज़न से NeuralNetworks को यूनिवर्सल फंक्शन अप्रॉक्सीमेटर बोला जाता है कि आप कोई भी कॉम्प्लेक्स डेटा दे दो जिसमें कितना भी नॉन लीनियरिटी है, अगर आप इनफ hidden layers ऐड करते हो अपने नेटवर्क में तो गिवन इनफ टाइम, ट्रेनिंग में अगर आप इनफ टाइम दो तो आपका NeuralNetwork उस रिलेशनशिप को कैप्चर कर ही लेता है, ठीक है। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है कि आप कितना भी डीप NeuralNetwork बना सकते हो। ऑब्वियसली देर आर कंसिडरेशंस कि ट्रेनिंग टाइम ज़्यादा होगा और बहुत सारी और चीज़ें आ जाएंगी पिक्चर में, बट ये हमेशा ट्रू है कि given enough hidden layers and enough training time आप कोई भी मैथमेटिकल फंक्शन, आ, बना सकते हो, आ, with your NeuralNetwork। Guys, ये डेमो दिखाने के लिए मैं आपको फिर से TensorFlow, आ, Playground पे लेके आया हूँ। आ, सो अगर आपको याद होगा परसेप्ट्रॉन में मैंने आपको इसी जगह पे डेमो करके दिखाया था कि कैसे एक सिंगल परसेप्ट्रॉन इस एक्सॉर डेटा के ऊपर, आ, कन्वर्ज नहीं कर पाया था, ठीक है। और वही सबसे बड़ा फेलियर पॉइंट था परसेप्ट्रॉन का कि नॉन लीनियरिटी कैप्चर नहीं कर सकता। तो अब मैं दिखाता हूँ कि एक छोटा सा भी Multi-Layer Perceptron इस डेटा को बहुत ईजिली हैंडल कर लेगा, ठीक है। सो, अ, यहाँ पर आप देख सकते हो हमने एक्सॉर वाला डेटा सेलेक्ट किया सबसे पहले तो, और उसके बाद, अ, यहाँ पर हमारे पास, अ, दो इनपुट, अ, नोड्स हैं इनपुट कॉलम में। ये हमारा आउटपुट है, आउटपुट नोड, और ये हमारा, अ, hidden layer है जिसमें दो परसेप्ट्रॉन्स है इस पॉइंट पे, ठीक है। बाकी यू कैन सी हमने activation function फिलहाल सेलेक्ट किया है सिग्मॉइड, और अब हम क्या करेंगे इस लर्निंग रेट के साथ, अभी लर्निंग रेट वगैरह क्या है वो आपका टेंशन नहीं है, आगे हम डिस्कस करेंगे। मैं ट्रेनिंग स्टार्ट कर रहा हूँ एंड यू कैन सी यहाँ पे आपको सारा का सारा एरर दिखाई दे रहा है जो ओवर टाइम रिड्यूस हो रहा है, और यू वुड सी थोड़ा टाइम लगेगा। Uh, सो यू कैन सी बहुत अच्छे से कैप्चर नहीं कर पाया। तो what we can do is हम दो तीन चीज़ें कर सकते हैं, बट मैं इस hidden layer में नोड्स बढ़ा रहा हूँ। मैंने दो और नोड्स ऐड कर दिए और अब मैं फिर से ट्रेन कर रहा हूँ। And you can see guys हमने नॉन लीनियरिटी कैप्चर कर लिया, ठीक है। अब एक दो और केसेस देखते हैं। यहाँ पे कुछ और डेटा सेट्स भी अवेलेबल हैं, जैसे कि एक डेटा सेट है ये वाला, ठीक है, कॉन्सेंट्रिक सर्कल्स का डेटा सेट है, कंप्लीटली नॉन लीनियर है। सेम आर्किटेक्चर से ट्राई करते हैं। सो अगर हम रन करें यू कैन सी तुरंत कन्वर्ज कर गया, ठीक है। अ, अगर हम एक और कॉम्प्लेक्स डेटा सेट लें, जैसे कि ये एक बहुत कॉम्प्लेक्स डेटा सेट है, इसके ऊपर अगर हम ट्रेन करें same architecture, let's see output क्या है। सो ये थोड़ा डिफिकल्ट डेटा है, अ, उतना ईजिली इसके ऊपर कन्वर्जेंस नहीं आ पाएगा। यू कैन सी ऑलमोस्ट 500 ईपॉक्स हम लोग चला चुके हैं, बट, अ, अभी तक कुछ खास कन्वर्जेंस नहीं हुआ। तो हमें कुछ चेंजेस करने पड़ेंगे। जैसे कि सबसे पहला चेंज मैं क्या कर रहा हूँ, मैं, अ, hidden layers बढ़ा रहा हूँ। सो यू कैन सी मैं यहाँ पे क्लिक कर करके लेट्स से मैंने 4 hidden layers कर दिए और चारों में चार चार नोड्स ऐड कर दिए लाइक दिस, ठीक है। और अब हम लोग क्या करेंगे, एक बार फिर से मॉडल को ट्रेन करेंगे। एंड यू कैन सी कुछ खास फ़ायदा हो नहीं रहा है। इनफैक्ट uh, अभी तक कुछ भी नहीं दिख रहा है। uh, ये जो लॉस है ये बहुत कांस्टेंट जा रहा है। तो एक तरीका क्या है, uh, सिंस अभी आपने ये सब नहीं पढ़ा है, तो आप activation function चेंज कर सकते हो टू रेल्यू। रेल्यू सबसे, uh, ज़्यादा यूज़ होने वाला activation function है आज की डेट में NeuralNetworks में। एक बार इसके ऊपर हम लोग ट्रेन करेंगे एंड यू कैन सी तुरंत हमें फ़ायदा दिखने लग गया। एरर रिड्यूस हो रहा है बहुत तेज़ी से एंड यू कैन सी यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है कि चेंजेस आ रहे हैं हमारे डिसीजन बाउंड्री में। इनफैक्ट अच्छी बात यह है इस पूरे के पूरे, अ, वेबसाइट की कि आप यहाँ पे लेयर बाय लेयर जा करके डिसीजन बाउंड्रीज चेक कर सकते हो। तो ये देखो फर्स्ट लेयर में जो आपके परसेप्ट्रॉन्स हैं उनकी सबकी डिसीजन बाउंड्री, अ, लीनियर है, बट आगे वाले में धीरे-धीरे हम थोड़ा और complex non linear decision boundaries capture कर रहे हैं, लाइक ये देखो, ठीक है। और यहाँ पर यू कैन सी इस पॉइंट पे थोड़ा टाइम लगेगा, हम लोग ऑलमोस्ट 1000 ईपॉक्स के आसपास जा चुके हैं। तो मैं वीडियो पॉज कर देता हूँ, उसके बाद जब ये सही हो जाएगा I will show it to you. So guys you can see बहुत, uh, ट्राई करने के बाद भी, uh, this is what I am getting. थोड़े से मिसक्लासिफिकेशंस यहाँ पे हो रहे हैं, बट यू कैन सी जो डेटा का एसेंस है वो ये वाला मॉडल कैप्चर कर पा रहा है। अच्छी बात ये है कि आप बीच में भी क्या चल रहा है ये भी देख सकते हो। ये देखो बीच के परसेप्ट्रॉन्स किस तरीके से डेटा को देख रहे हैं ये हमें दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो ये एक बहुत बढ़िया डेमोन्स्ट्रेशन है और ये एक बहुत अच्छी वेबसाइट है जो आपको जाके यूज़ करनी चाहिए। इसको चलाने के लिए आपको कोई कोडिंग नॉलेज की ज़रूरत नहीं है, it's a G U I tool, but ये आपको बहुत पर्सपेक्टिव देगा आगे के लिए, ठीक है। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा अलग-अलग डेटा सेट से यहाँ पे आप नॉइजेज ऐड कर सकते हो, बैच साइज बढ़ा घटा सकते हो, आप रिग्रेशन प्रॉब्लम भी सेलेक्ट कर सकते हो और ये आप जाके ट्राई करो, ठीक है। सीखने वाली बात हमारे लिए ये थी कि नॉन लीनियरिटी कैप्चर कर पाता है और इंक्रीजिंगली हमारे जो hidden layers हैं वो और ज़्यादा कॉम्प्लेक्स पैटर्न्स कैप्चर करते हैं हमारे डेटा में, ठीक है। तो आई होप आपको ये पूरी चीज़ समझ में आ गई।
So that was the video guys. कैसा लगा आपको फीडबैक में बताना, uh, क्योंकि <laughs> इस पर्टिकुलर वीडियो के लिए काफ़ी मेहनत की है मैंने, तो आई वुड लाइक कि आपको बहुत पसंद आए। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो फिर प्लीज़ लाइक करना और please do subscribe my channel. इस तरह का और बहुत सारा कंटेंट आते जाएगा, ठीक है। So that's it from my side, thanks for watching, bye.